सो इलेवन क्लास के एग्ज़ाम ओवर हो चुके हैं एंड रिजल्ट भी आ चुका है। आप लोग प्रमोट हो चुके हो class 12 में, आप ट्वेल्थ क्लास में आ गए हैं। So congratulation all of you first. Then अब यहाँ पर CBSE ने टाइमली आपका syllabus लॉन्च कर दिया है जो कि 2024 एंड 25 के लिए रहने वाला है। तो ये आप लोगों के लिए वीडियो होने वाला है। यहाँ पर हम बात करेंगे फाइन आर्ट की, जिसमें हम बात करेंगे Painting 049 से रिलेटेड। सो मैं हूं Ziya Ul Hasan और आप देख रहे हैं Hasan Art Studio. सो यहाँ पर आप जैसे अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड का एक सर्कुलर है जो कि 22 मार्च को ये लॉन्च हुआ है और इसमें आपको यहाँ देखने को मिलेगा subject secondary and senior secondary curriculum for the session 24 and 25। Basically जो बात करने वाले हैं वो ट्वेल्थ क्लास के फाइन आर्ट के syllabus के बारे में बात करेंगे कि उस syllabus में क्या है और आपको क्या पढ़ने की ज़रूरत है। तो यहाँ पर आप इसे खोल सकते हैं जो ये वेबसाइट दे रखी है, और यहाँ सीनियर सेकेंडरी को हम यहाँ देख रहे हैं जिसमें इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ क्लास है, और यहाँ पर हम जाएंगे अकेडमिक इलेक्टिव्स में ग्रुप ए, और यहाँ पर आपको मिल जाएंगे सारे सब्जेक्ट के syllabus मिल जाएंगे। आप जिस भी syllabus को आप देखना चाहते हैं वो यहाँ पर जाकर के आप देख सकते हैं इस वेबसाइट पे। मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वहाँ से जाकर के आप कोई भी सब्जेक्ट से रिलेटेड आप देख सकते हैं। यहाँ पर फाइन आर्ट हम खोल लेते हैं। इसमें फाइन आर्ट में कई सारी चीज़ें आती हैं, painting, graphic, sculpture and applied art, जिसे कमर्शियल आर्ट भी कहते हैं। तो ये सारे syllabus इसमें कवर होने वाले हैं। सो, इसमें हम सीधा Painting वाले पेज पे जंप करते हैं। Code number 049 class 12 2024 and 25 theory का ये एग्ज़ाम होने वाला है, जिसमें आपको टू आवर्स का टाइम मिलेगा एंड मैक्सिमम जो मार्क्स हैं इसके थर्टी मार्क्स हैं, क्योंकि प्रैक्टिकल जो होता है वो सेवेंटी मार्क्स का होता है। प्रैक्टिकल के बारे में भी हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। सो, पहले हम यहाँ थियरी के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। ये थर्टी मार्क्स का आता है आपका, और इसमें तीन यूनिट आपको देखने को मिलेंगी, the Rajasthani school of miniature painting and the Pahari school of miniature painting. Second unit में आता है the Mughal and Deccan school. Third में आता है the Bengal school and the modern trends in Indian art. तो ये तीन आपकी यूनिट, हर यूनिट से आपको टेन मार्क्स का क्वेश्चन आएंगे, तो वो आपको यहाँ पर पढ़ने की ज़रूरत है, जो कि थर्टी मार्क्स का आपका पूरा हो जाएगा। अब देखते हैं यूनिट वन में क्या-क्या आपको पढ़ने की ज़रूरत है। तो राजस्थानी स्कूल, ये आपके चैप्टर का नाम है। एंड फर्स्ट इसमें आपको क्या पढ़ना है, ओरिजिन एंड डेवलपमेंट। और ओरिजिन एंड डेवलपमेंट में क्या होता है कि ये जो Painting है राजस्थान की कैसे शुरू हुई है, ये हर चैप्टर को आपको पढ़ना होगा ओरिजिन एंड डेवलपमेंट। तो यहाँ पर आपको देखने को मिलता है कि Painting कैसे शुरुआत हुई है यहाँ पर इस स्कूल में। स्कूल मतलब यहाँ पर स्टाइल्स है, तो राजस्थान का जो स्टाइल है Painting का वो कैसे शुरू हुआ है और कैसे कैसे उसमें डेवलपमेंट हुआ है, तो ये चीज़ आपको पढ़नी है। फिर आते हैं सब स्कूल। सब स्कूल मतलब राजस्थान के जो सब एरियाज़ हैं, जैसे राजस्थान स्टेट हो गया, अब उसमें जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं तो उनकी आर्ट भी आपको यहाँ पर पढ़ने की ज़रूरत है। सब स्कूल में फिर आता है मेवाड़, बूंदी, जोधपुर, बीकानेर, किशनगढ़ एंड जयपुर, तो ये सब स्कूल्स आपको पढ़ने हैं। एंड फिर आता है main features of the Rajasthani school. Features में क्या होता है, फीचर्स में आपको Painting से रिलेटेड चीज़ें देखने को मिलती हैं, लाइक पे, वो पेंटिंग्स में कैसे कॉस्ट्यूम यूज़ हुए हैं, कैसे कलर्स यूज़ हुए हैं और क्या कैसे बॉर्डर्स हैं पेंटिंग्स के, कलर स्कीम क्या है।
Appreciation of the following Rajasthani paintings. तो जो नीचे पेंटिंग्स दे रखी हैं उनको अप्रिशिएट करना है आपको। अप्रिशिएट मतलब डिस्क्रिप्शन देना होता है उन पेंटिंग्स का जब एग्जाम में पूछा जाता है। आप क्वेश्चन पेपर भी देख सकते हैं, हमारी लास्ट वीडियो देख सकते हैं जिसमें हमने क्वेश्चन पेपर डिस्कस किया है 2023 एंड 24 का। सो आपसे कोई भी वीडियो ना मिस हो इसलिए आप हमारा चैनल सब्सक्राइब करके रख सकते हैं। एंड टाइटल यहाँ पर जैसे मारू रागनी है, मारू रागनी यहाँ पर Painting का नाम है, साहिबदीन इसके पेंटर हैं और सब स्कूल इसका मेवाड़ है। जो ये सब स्कूल दे रखे हैं ऊपर, तो उन्हीं में यहाँ पर पेंटिंग्स भी दी गई हैं, वो पेंटिंग्स भी आपको पढ़ने की ज़रूरत है। अब आता है चौगन प्लेयर, दाना ने Painting बनाई है, जोधपुर सब स्कूल है। कृष्णा उन सिंह आता है, नूरुद्दीन बीकानेर, राधा बनीठनी, निहाल चंद किशनगढ़, भरत मीटराम एट चित्रकूट, गुमन एंड जयपुर सब स्कूल। तो ये आपका syllabus हो गया राजस्थानी स्कूल से। फिर आता है पहाड़ी school, chapter two unit number one में। <clears throat> इसमें भी ओरिजिनल डेवलपमेंट पढ़ना है, इसमें सब स्कूल पढ़ने हैं, बट इसमें सब स्कूल अलग रहेंगे, बसोली, गुलेर, चंबा एंड गढ़वाल और कांगड़ा, ये सारे आपको सब स्कूल पढ़ने हैं। Main features of the Pahari school, इसमें भी वही आपको देखना होगा, कैसे कलर्स यूज़ हुए हैं, कैसे कॉस्ट्यूम है, कैसे आ, कैसी स्कीम्स हैं, कलर स्कीम एंड कैसे बॉर्डर्स हैं और कैसे थीम्स उसमें यूज़ हुए हैं, ये सारी चीज़ें हो गई। फिर एप्रिसिएशन ऑफ द Painting होगा। यहाँ पर एक अच्छी बात है, इस चैप्टर में सिर्फ दो Painting है, जिसमें कृष्णा विद गोपीज ये एक Painting है और दूसरी जो Painting है इसमें Nand Yashoda and Krishna with kinsman going to Vrindavana, तो ये पहली हो गई। और यहाँ से जो शुरू होती है Nand Yashoda and Krishna with kinsman going to Vrindavana, ये दूसरी Painting है। और इस इसे मनागू ने बनाया है, बसोली सब स्कूल है, और इसे नैनसुख ने बनाया है, कांगड़ा सब स्कूल है। अब आता है यूनिट टू। यूनिट टू में मुगल स्कूल आएगा एंड डेक्कन स्कूल आएगा। सो मुगल स्कूल में हमें यहाँ पर भी हमें यही पढ़ना है, ओरिजिन एंड डेवलपमेंट पढ़ना है, main features of the Mughal school पढ़ना है and appreciation of the paintings. यहाँ पर चार Painting आपके syllabus में है। कृष्णा लिफ्टिंग माउंट गोवर्धन मिस्किन की बनाई हुई है, फाल्कनोना बर्डर उस्ताद मंसूर की है, कबीर एंड रायदा उस्ताद फकीरुल्लाह खान की है, marriage procession of Dara Shikoh Haji Madani की है। ये आपको पढ़ने की जरूरत है। डेक्कन स्कूल की बात करें तो इसमें भी ओरिजिन डेवलपमेंट पढ़ना है, main features of the school पढ़ने हैं and the appreciation of the paintings. तो इसमें आपको टू पेंटिंग्स देखने को मिलती हैं, जिसमें आता है हैदराबाद की एक Painting है, हजरत निजामुद्दीन औलिया एंड आमिर खुसरो। यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट बात है कि अननोन पेंटर्स यहाँ पर देखने को मिलते हैं, इन पेंटर्स के नेम नहीं है इन पेंटिंग्स पे, तो इसलिए हमें पता नहीं चल पाया कि किसने ये Painting बनाई है। और चांद बीबी प्लेइंग पोलो, ये भी अननोन आर्टिस्ट हैं और ये गोलकोंडा सब स्कूल की Painting है। अब आता है यूनिट थ्री। ये थोड़ा यूनिट थ्री थोड़ा लंबा हो जाता है और इसमें क्या क्या दे रखा है, the Bengal school painting and the modern trends in Indian art. So सबसे पहले इसमें हम पढ़ेंगे national flag of India and the symbolic significance, its form and the colours. तो यहाँ पर नेशनल फ्लैग कैसे इमर्ज हुआ है, कैसे बना है, उस चीज़ के बारे में यहाँ पर बात की जाएगी। एंड इसमें सेकंड आता है introduction of the Bengal school painting और original development of the Bengal school painting हो जाएगा, main features of the Bengal school of painting हो जाएगा। फिर यहाँ पर एप्रिसिएशन ऑफ द पेंटिंग्स है, तो यहाँ भी आपको चार पेंटिंग्स देखने को मिलती है। फर्स्ट है जर्नीज एंड अवनींद्रनाथ टैगोर की बनाई हुई है, Shiv and Sati Nandlal Bose, Radhika M A R Chughtai and fourth one है मेघदूत, राम गोपाल विजयवर्गीय की। यहाँ पर एक सीक्वेंस मिस्टेक हो रखी है, थ्री के बाद टू के बाद थ्री आना था और फिर ये फोर होगा, ठीक है। And contribution of Indian artist in the struggle for the national freedom movement. तो ये जो आर्टिस्ट हैं, सो इन्हीं का हमें इंडियन नेशनल फ्रीडम में कंट्रीब्यूशन देखने को मिलता है। और दो चार आर्टिस्ट इसमें ऐड हो जाते हैं, तो ये सारी चीज़ें हमें पढ़ने की ज़रूरत है। फिर आता है modern trends in Indian art. Modern trends में है कि ट्वेंटी सेंचुरी में जो पेंटिंग्स हुई हैं उन पेंटिंग्स को आपको पढ़ने की ज़रूरत है। पेंटिंग्स हो गया, ग्राफिक प्रिंट्स हो गया और स्कल्पचर। यहाँ पर पेंटिंग वालों को भी स्कल्पचर एंड ग्राफिक प्रिंट्स पढ़ना पड़ेगा और ग्राफिक प्रिंट्स वालों को स्कल्पचर एंड पेंटिंग भी पढ़ना पड़ेगा और स्कल्पचर वालों को ग्राफिक प्रिंट्स एंड पेंटिंग्स भी पढ़ना पड़ेगा और कमर्शियल आर्ट वालों को तो सभी पढ़ना पड़ेगा। मतलब इन सबको सभी पढ़ना है। पूरा syllabus ये हर सब्जेक्ट के लिए है, चाहे आप कमर्शियल आर्ट के हो, चाहे आप स्कल्पचर के हो, चाहे आप ग्राफिक प्रिंट के हो, चाहे आप पेंटिंग के हो, तो सभी को ये पूरा syllabus पढ़ने की ज़रूरत है। तो यहाँ पर नीचे एक नोट दे रखा है, तो यहाँ पर जो क्वेश्चन आएंगे वो जो ऊपर आर्ट वर्क दे रखे हैं उनसे रिगार्डिंग ही आएंगे जो आपके syllabus में दे रखा है। और यहाँ पर दिया गया है कि टीचर और स्टूडेंट जो है अपने सोर्स से इसके बारे में अपनी नॉलेज एक्सपेंड कर सकते हैं और ज़्यादा पढ़ सकते हैं इनके बारे में। फिर हम इसमें बात करेंगे प्रैक्टिकल की, लेकिन प्रैक्टिकल के लिए हम अगला वीडियो बनाएंगे क्योंकि ये ज़्यादा लंबा वीडियो हो जाएगा, तो इसलिए हम प्रैक्टिकल की बात बाद में करेंगे। सो ये था आपका syllabus जो कि 2024 एंड 25 के लिए है। और इससे रिगार्डिंग आपको अगर एनसीईआरटी की बुक खरीदनी है तो आप उसे ऑनलाइन भी परचेज़ कर सकते हैं, और दूसरा अगर आपको हमारे नोट्स परचेज़ करने हैं तो वो भी आप परचेज़ कर सकते हैं। यहाँ पर आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से जाकर के आप उसे ईजिली परचेज़ कर सकते हैं। अगर आपको syllabus पूरा कंप्लीट करना है तो आप हमारे वन शॉट वीडियो देख सकते हैं, बहुत ज़्यादा मटीरियल आपको मिल जाएगा, आप जा करके देख सकते हैं, हमारी वीडियोज़ चेक कर सकते हैं। उसमें आपको क्वेश्चन पेपर्स मिल जाएंगे एंड सैम्पल क्वेश्चन पेपर्स मिल जाएंगे, पेंटिंग के प्रैक्टिकल से रिगार्डिंग सारी चीज़ें मिल जाएंगी, वाइवा से रिगार्डिंग सारी चीज़ें मिल जाएंगी। तो यहाँ पर आपको सब कुछ देखने को मिल जाएगा। सो आज की वीडियो में बस इतना ही। Thank you for watching.